मैं हमेशा यह मानता था कि भारत इस डोमेन में अच्छा है कि जो सबजियां हम कहा रहे हैं अगर आप नॉन्वेज हो तो जो आप मास खा रहे हो एटलीस उसमें एंटिबायोटिक्स और अडिटिव नहीं होते हैं पर काफी सारे साइंटेस्स मुझे मिलें जो कहते कि नहीं हमारे सबजियों में भी हमारे मास में भी अब आप एंटिबायोटिक्स आने लगे गया हैं सच या जूट इना ज्यादा यह जो पालट्री होती हैं उसमें आप जितना एला होता है एक रिप ऑसा कि नॉम्पेयर में लबकितुलना में चिकन में जिसके एक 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 प्रमेटिबल रिमांट होता है इतने आमाउंट देना है आपको और उसका 10,000 ताम ज़या देते हैं इंडिया के एक और major problem है, infertility. मतलब आप बच्चे पैदा ही नहीं कर सकते. अलग-अलग problems की वज़ा से. अलग problems है. तो इंडिया number one है पुरे वर्ड में हो गया है. है? Infertilty के cases में. क्यों? क्योंकि 10 में से मुझे लगता है, टू couples ऐसे हैं जो ये problem को face कर रहे हैं. इसकी वज़ा क्या है? Genetic endogamicity and dietary transformations. आज का बहुत ज़्यादा मज़दार podcast हर भारतवासी के लिए बहुत जरूरी है. प्लीज जितना हो सके इस podcast से सीखिए. क्योंकि आज के guest है भारत के एक बहुत ही महान scientist, जो international stage पर भी बहुत ज़्यादा respected है. इनका बहुत ज़्यादा सम्मान किया जाता है. ये molecular biology के भी expert है और archaeogenetics के भी expert है. आपको खुद की जिंदगी के बार में, खुद के खाने पीने के बार में, खुद के भविष्या के बार में, खुद के बच्चों के बार में, खुद के पोते-पोतिहों के बार में, आज बहुत कुछ जानने को मिलेगा इस conversation के through. मुझे बहुत ज़्यादा मजा आया इनसे बात करके, I am 100% sure आपको भी बहुत ज़्यादा मजा आएगा. ये एक comedy-oriented podcast भी है, science-oriented podcast भी है, Dr. Neeraj Rai, लौट कर आएंगे, ये है हमारा part one of a two-part special, enjoy कीजिए और सीखिए TRS के साथ. Dr. Neeraj Rai sir, भारत को आपका इंतजार था, कैसे है हुसर? बढ़िया, बिल्कुल बढ़िया, मुझे भी इंतजार था इस शो में आने का. ओके, पता है आजका लोग film वाले podcast बहुत कम देख रहे हैं, और आप जैसे intellectuals के podcast बहुत ज्यादा देख रहे हैं, व्यूज भर-भर के आते हैं, पर सिर्फ intellectual podcast पर. क्या आप aware हो इस चीज़ को लेकर? हाँ, हम लोग कोशिश करते हैं कि scientific podcast को भी लोग देखे हैं, और पिछले दो-तीन सालों से काफी interest बढ़ा है लोगों में, और मेरे पास भी काफी questions आते हैं, email साते हैं, और लोगों को जानने में उसकता होती है कि हम लोग क्या करना चाह रहे हैं और इसका क्या importance है, तो I think in future काफी लोग इसमें involved होंगे और इस subject में अपना interest दिखाएंगे. Sir, आपके subject में आप एक world leader हो, ना कि सिर्फ भारत के एक leader, archaeogenetics और molecular biology पर इसके थ्रूँ भारत के इतिहास को ज्यादा समझना, ये जो sentence मैंने अभी कही, ये हिंदी में समझा दीजिए, कि मेरा मतलब क्या है, इन subjects का मतलब क्या है, और इससे हमें भारत के असली इतिहास के बारे में क्या पता चलता है? कि हमारा इतिहास काफी पुराना है, ये जो है, ancient history and medieval history का बात नहीं है, हम पिछले आपे 80,000 years से रहा हैं आपे, 80,000, 80,000 साल से इंडिया में दा रहा हैं हमारे ancestors, और जिसके की काफी archaeological evidences भी हैं and geological evidences भी हैं, geological means tools and rock arts, paintings होती हैं and जहाँ human रहते हैं वहाँ पर उनके traces भी हमें मिलते हैं in forms of fossils and other artifacts. genetically भी हमने देखा की 80,000 years से South Asia में humans हैं और one of the earliest migration Africa से जो हुआ, वो South Asia में हुआ. तो इंडिया में जो humanity है, oldest in the world और जो हमारी diversity है, वो भी oldest in the world है, oldest in terms of genetic diversity. तो हमारे अंदर जितनी भी भिंताय हैं, वो पूरे वोर्ड में सबसे ज़्यादा हैं. तो इनकी history को पता करने के लिए हमें ना तो हमारे पास कोई literary evidences होते हैं, ना तो हमारे पास कोई oral histories होती हैं, तो हमें scientifically जाना होता है. मतलब लिखी वी चीजे नहीं होती और बोली वी चीजे भी नहीं होती हैं. तो फिर क्या करना होता है? हम इसको scientifically इस चीज़ों को सामने लाने कोशिश करते हैं, जैसे कि archaeological records जो human द्वारा बनाई हुए चीजे होती हैं या उनके द्वारा जो उनके imprints होते हैं, वो हमें मिलते हैं, जहां पे वो राते हैं, उसको बोलते हैं, जहां पे उनका settlement होता है, ठीक है, उन चीज़ों को हम scientifically analysis करते हैं और जानने कोशिश करते हैं कि उनका lifestyle और उनका जो रहने का तरीका क्या रहा होगा और कितने ओएडवांस रहा होगे, तो इस दिशा में हम लोग काम कर रहा हैं और जो हमारा tool है, उसके लिए हम use करते हैं archaeological materials, like human bone remains, potries and artifacts, उनका scientific analysis करते हैं, for example DNA analysis, अगर हमारे पा कि वो कौन लोग थे, वो क्या खाते रहा होंगे, किस तरह का पानी पिया, rain water harvest किया, या ground water को बिखकर के पानी पिया, क्या हमारे जैसे ही दिखते थे, हमारे जैसी morphology थी, क्या हमसी strong थे, उनकी जो height क्या थी, और उनकी जो genetic diversity थी, जो genetic lineage है, वो आज के context में, इस population के सब ज़ होगे 10 years पहले तक, तो इंडिया में इस तरह काम कोई नहीं करता था, हम पूरी तरह से निवर थे, European scholars के उपर, बट आज के डेट में हमारे पास experts है, technology है, government की funding है, supports है, उसकी मदद से हम लोगे जानने के कोशिच कर रहे है, it's just beginning, आम आदमी को इन चीज होगे, बार में जा कि समाज में बहुत सारे मित होते हैं कि हमारे पुर्वज इरान से आए, हमारे पुर्वज यहां से आए, हमारे पुर्वज ब्रामन थे, ठीक है, हमारे पुर्वज दलित थे, बहुत सारे मित होती है, बहुत सारे जो है, गलत फर्मिया होती है, जो समाज में फैली होती है, उसको अगर हम एक सही दिशा दें और उसको अगर साइंटिफिकली हम उस तत्यों को प्रूफ करें तो इसे एक समाज का भला भी होगा और लोगों को भी एक सुपता आएगी कि हम कौन थे हमारे पुरुष कौन थे तो मुझे रगता है कि इतिहास को जानने के सुपता सब के इंदर होती है के आपके अंदर एक छोटा बच्चा भी है जो इस subject को बहुत जादा enjoy कर रहे है तो वो छोटा बच्चा किस चीज को enjoy कर रहा हम यह कोशिच करते हैं हम जो है जो historical evidences होते हैं उसको हम लैब में बैठ के उसको करते हैं वेलिडिट जैसे कि हमने पढ़ा बच्चपन से पढ़ा इसले दस साल तक हमारा यह मानना था कि R.N. भाहर से आये मैं ब्रामान हो हमारे पुर्वज बोलते थे आप भाहर से हमारे पुर्वज भाहर से आया है एंच विपल्वाइट क करते थे हम लोग बाहर से बाहर से हैες किशे तो अपने तेस्ट की से रटी तुमbacks नहीं में टिस्कें ball लागए तो करता हूं उसको में इंजय करता हो। मैं अपने आपको ईयन और मेरा डान के वह न से बिलकुल ही मैritis करता है। तो मेरे गुसा होगी काफी, यदि अपने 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 फादर को गुष्य वह जए सफ़ आपने लगे हैं, not only father, मेरे गाहों को इतने भी इंटेलिक्टॉल लोग हैं, सब इस बात को मानने लगे हैं, कि कोई genetically या DNA-wise कोई difference नहीं है, यह डिफरेंस क्रियेट कराया गया, समाज के कुछ चालांक लोगों ने जो है, जो तोड़ने की जिनकी साजिस थी, उन्हों ने जो है, अंग्रेश थे, पहले भी बहुत लोग थे, तो उन्हों ने यह सब जो मित फैलाया, जिसको मैं तोड़ने की काम कर रहा हूँ, मैं एक्जाक्ली समझ के आप क्या कह रहा हूँ, बहुत लोग है, जो हिंदी में यह Aryan Invasion Theory नहीं जानते, द्राविडियन शब नहीं जानते, और शायद जो आपने कहा, ब्रामन, दलित, कास्ट सिस्टम के बारे में, उसके भी डीटेल्स नहीं जानते, तो वैसे मैं आपसे ब सबसे फेवरेट टॉपिक है, और बहुत साय लोग आया है, पॉडकास्ट पर अलगलगा राय दिया है, पर अब मैं डॉक्टर नीराज राय से पूछे हूँगा, आपकी राय क्या है सर, इस पूरे टॉपिक को ब्रेकडाउन कर दीजे, क्योंकि आपके पास वो राइट है आप इस सब्जेक को सटड़ी कर रहे हूँ एक साइन्टिफिक तरीके से, बताइए आपको यह वाली कहानी कहा से शुरू करनी है, आर्यान इन्वेजन थियरी से शुरू करनी है, फिर उसके बाद सायन समझाईए, ठीक है, आर्यान इन्वेजन थियरी एक कोई थियरी नही जो कि कॉमन है नॉथ इंडिया में एन वही लेंग्वेज शेयर होती है बहुत सारी रूपेन कंट्री में तो एक तो वह था है एविडेंस के पास दूसरा यह था कि कुछ लोग जो दिखते हैं गोरे और इंटेलेक्चिवल जो स्कॉलर होते हैं और उनी कॉंटेक्स्ट में उनी टाइम परियेड में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इनका फेयर कॉंपलेक्शन था डार्क होता है और वो सोशली स्टेटिफाइड होते हैं वो दूसरे तरह के कामों को करते हैं तो इन सब को एक एविडेंस बना करके नों में बुला कि आर्लेन इन इन वेजन हुआ थाउजन इस अगोब भारत में इतिहास से पहले लोग यॉरप से आये यहां और यहां बेसिकली हम सब आदिवासी हुए करते थे और हम इन लोगों ने सब कुछ सिखाया बिलकुल की ऐसे खेती करते हैं लिखते ऐसे वगएर टेकनॉलजी यह होती है बिलकुल एक तरह से जो यॉरपियन इंपीरिलिजम हो रहा था पिछले 500 सालों से जहां यॉरपियन देश दूसरे देशों को टेक ओवर कर रहे थे यह उनकी एक छोटी सी साज़श थी ताकि हम खुद के बार में कम सोचे कि यार ने ने लोगों से ही सब कुछ सीखाया बिलकुल अब सहमत हो हा हमारी scientific findings को नहीं मानता है हमने इस तर्थ को डिस प्रूफ किया वन आप दा बेस्ट जर्रल इंडियन पूरे वर्ड का सबसे बड़ा जर्रल है उसमें published case finding को और आज के डेट में जितने भी European scholars है American scholars वो इस बात को मान चुके हैं कि कोई भी आरेन इंवेजन नहीं हुआ है ब कने इसे प्रूफ किया हिए हमने 4500 यह ओल सेंपल लिए चार जारत वर्याने सैंपले लिए और हमने पूररे के इंडिया के लिए नियुटिं Nick Ofar कश्मीर के वीह सैंपल लिये हमारे पाथ सैंपल संपल्र पाकिस्तान के भी हैं ौर हमने उनका DNA सिक्वेंसिंग दिफरेंट कास्ट डिफ्रेंट लेंग लिंग्विस्टिक ग्रूप के सैंपल भी हमारे पास है और हमने देखा कि पूरे की पूरे पूरे साउथ अशिया इंक्रोडिंग स्रिलंका और नेपाल इनकी जो जिनेटिक एंसेटी एक है कुछ कंपोनेंट्स है जो की रोप से आए है जिनकों बोलते हैं स्टेप इंसेटी हो हमके सारे के अंदर है वह बत उसकी जो इंट्रोग्रेशन टाइम है वह काफी पुराना नहीं है वह 3rd 4th 5th century BC के आज पास जो है मिलता है जब सिकंदर आये था हाँ उस टाइम पर है और वह इन फ्लो माइग्रेशन तो एक कॉंटिनुवस प्रोसेस होता है कोई लैंड बैरियर था नहीं हमारे पास और लोग माइगरेट करते थे फ़र इसामबल पार्सी सेवन एट सेंचुरी एडी में हमने पार्सी के भी काफी सारे सेंपल से काम किये काफी पॉब्लिकेशन में उनके उपर हमने देखा सेवन सेंचुरी में एडी में आया हो और पार्सी भी यहां पे आने काम मिक्स हुए है लोकल गुजराती छोरी अच्छी लगे बच्चे पैदा कर लिए पार्सी लोग भ और वहां से वो डिफेंट डिफेंट डिरेक्शन में में बैगेट किये और मोस्टली 80-90 परसेंट वो मेल थे 10-20 परसेंट के आसपास फिमिल थे हैं हां और और क्यों कि वहां पे जब इस्लामिक इन्वेजन हो रहे था हिरान में तो जरोश्टीन्स रिलिजन एक खत्रे मे में मूफ किया तो उस समय इंडिया एक बहुत थी सेफ लैंड था उसके पहले जीव भी आए जीव इंडिया में के रिला में और वहां पर आए वहां के लोगों के साथ मिक्स हुए रोल तो आज की डेट में अगर आप देखोगे जीव तो वह बिलकुली इंडियनाइज हो इंडियन पार्सी के कंपेर में ज्यादा उनकी जो एंसेस्ट्री है वह इंटेक्ट है आप अगर इरान के जो पार्सी है उनकी जो एंसेस्ट्री आप देखोगे वह काफी टैलोड हो चुकी है अरब के साथ बर इंडियन पार्सी वह ज्यादा इंटेक्ट है जो तो जनेट एक सिंगल में वह वह थी हंड़ेड तो फोर हंड़ेड यह स्टाइड के डियुरेशन अब कि आप 20 से 25 जन तक लोगाय मिक्सवें मतलब धीमे दीमे से लोगाय मिक्सवें और अगर कोई आ रहा है को एक सेंटरल एसियन इन्वेडर आ रहे हैं अपने घोरों के साथ यहां पर कर रहे हैं तो अपने साथ अपने टेक्नालोजी भी लेकर आएंगे अपने आर्ट्स को लेकर आएंगे अपने आर्टिफेक्ट्स लेकर आएंगे पॉर्टरी बनाने की जो नॉलेज होगी उसको लेकर आएंगे बट हमें कुछ तरह के कुछ भी कल्चरल आर्टिफेक्ट् नौलजज लेकिया है और यहां के लोगो इसके पहले के जो सिविलाज़ाशन है मोंजदारो राक्कीगड़ी दोला बिरा लोथल काली बंगन आप जाकर देखिए टेक्नोलोजी वहां पर पॉर्टरी बनाने के टेकनोलोजी इस बीड बनाने के टेकनोलोजी इस सिटी की जो थी उस अब इंडिजनेस लोग थे और जो उनकी एंसिटी जो हरपन एंसिटी है आज की डिट में पूरी इंडियन में हैं मैंने अपना इस्टिमेट किया है मेरे इंदर 45% एंसिटी हरपन एंसिट्री वाह हमने इंडिया के कोई भी ऐसी पॉपुलिशन नहीं नहीं देखी जिसमें कि हरपन एंसिटी नहीं हो अगर आप अब किसी फिरंगी से बात करोगे नहीं हो बहुत स्वीट होते हैं जन्यूनली कुछ-कुछ रेसिस्ट होते हैं कुछ-कुछ देशों में पर हर जगा अच्छे लोग होते बुरे लोग होते हैं जो फिरंग होते अच्छे होते हैं जितने मैं मिला हो अच्छे वो लोग ऑस्ट्रेलिया में अमेरिका में यॉरप में पर उन सब में वाइट गिल्ट नाम की चीज होती है उसका यह मतलब है कि पिछले 500 सालों में यॉरपियंज ने फिरंगियों ने बहुत सारे देशों को टेक ओवर कर दिया और बहुत कुछ किया वहां उन देशों में बुरी चीज़ें करी एट्सेटर एट्सेटर जो हम भारत में देखते हैं ब्रिटिश हिस्ट्री को लेकर उस्ट्रेलिया में इससे बहुत भयंकर चीज़ें हुई है आफ्रिका में इससे बहुत भयंकर चीज़ें हुई है भारत में भी भयंकर चीज़ें हुई बट एकनोमिकली भयंकर मतलब हमारे देश को लूटा वहां के सिवलाइजेशन को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दि वो आपको sorry कहते है वो कहते है कि sorry भाई क्योंकि मेरे पूरवज ने आपके पूरवज की band बजा दी पर जब हम ये शब्द यूज करें, band बजा दी, उसका ये मतलब है culturally भी हमें destroy करने की कोशिश करी तो शायद जब Europeans यहां आए उन्होंने तब ये Aryan invasion theory डाल दी ताकि हम खुद के बारे में कम सोचे हमारी textbook में भी डाल दी Aryan invasion theory, मुझे याद है जब मैं 600 में पढ़ाई कर रहा था, ये theory लिखी हुई थी वहां, कि theory ये थी कि Indus Valley में लोग होते थे उन्हें dravidians कहा जाता था और फिर Aryans आये यॉरप से उनके जगडे हुए और फिर dravidians मूफ तो साओथ इंडिया साओथ इंडिया गए, तमिल नाडू, केरला करनाटका, आंधरा, तलंगाना वहां गए, इसलिए अब जब आप इंडिया की map देखते हो तो कुछ लोग ये करते हैं वाइसा वाइसा, पंजाब, कश्मीर में भी साओले लोग होते हैं, तो ऐसी सब थियरीज अभी सौ सालों से, 200 सालों से, हमारे माता-पिता की जेनरेशन, हमारे ग्रैंट-पैंस की जेनरेशन बिलीफ करती आ रही है, और इस बिलीफ की वज़े से एक थोड़ा सेल्फ डाउट हो जाता है पर अब विराट कोली का युग चल रहा है, अब हर भारतिय यूवा विराट कोली की तरह सोचता है, कि नहीं हम किसी से कम नहीं, और इसलिए मेरे खियाल पिगमेंटरेशन हो जो जो पिगमेंटरेशन होता है, वो जनेटिक होता है और हमने कुछ भी जनेटिक वेरेशन नहीं देखे तो आप जितना एक्सपोज होगे लाइट से उतना आपकी जिस्किन जार्क होगी और उसके लिए एक जीन होता है, Celsi 4582 जीन, वो इन्वाल्व होती है तो अगर जाओगे 8000 यूर्स पहले बिटेन में, तो वहां के लोग काले थे बिल्कुल ब्लेक, हमने जनेटिक ली प्रूफ किया उसको, अगर आपको लाइट का एक्सपोजर नहीं मिलेगा तो इसके लिए ऑगर लाइट हो गया नॉथ इंडिया में, लाइट का एकसपोजर उतना नहीं इता, साओफ इंडिया में तो वहां के लोग adopt हो गए तो skin pigmentation is just adaptation process it's not genetically it's not racial thing मतलब 10 generation के अदर आपके पूरे 2 से 3 generation में 2 से 3 generation आपका skin pigmentation change ज़एगा वाह ओके इस Dravidian theory के बार में पूछना चाहता हूँ मेरे अनुसार Britishers ने यहां बहुत जाद़ divide and rule का इस्तमाल किया हिंदू-Muslim के जगड़े करवाए है अलग-अलग states के जगड़े करवाए है तो मेरे according यहां South India और North India की divide करने की कोशिश कर रहे थे हमें कह रहे थे कि देखो North India के पूरवजों ने South India के पूरवजों पर आक्रमन किया और इसलिए South India के पूरवज वहाँ South States में चले गए correct? यह मैं सही कह रहा हूँ यह है साजश ताकि North Indians और South Indians के बीच एक दरार बन जा मेरे एक दोस्त है Madan Gauri, Tamil Nadu के बड़े यूट्यूवर है वो कहते कि आज भी Tamil Nadu में जो politics होते है, state politics वहाँ भी ऐ Aryan invasion theory और Dravidian theory यूज करी जाती है बहुत कम तमिल लोग देख रहे होंगे यह podcast क्यूंकि हिंदी में है कुछ कहना चाओगे इसके बार में जो जैसा बोलते हैं कि Dravidian की जो ancestry है उसको बोलते है ancient South Indian ancestry ठीक है, वो ancestry तो North Indian में में मिलती है आप genetically तो North India और South India में कोई difference है यह नहीं about 3000 years ago mixing इतना ज्यादा हुआ North South में इतना migrations हुए North Indian population में भी ASI ancestry मिलती है South Indian में भी वो मिलती है ANI ancestry जो North Indian ancestry है language में भी आपका Indo-Oripean languages बोलते हैं तो काफी प्रवाना है Sanskrit ना उत प्रूफ हो गया Sanskrit is the oldest language और जो Dravidian language है वो भी काफी old है तो ना तो linguistically ना तो genetically कुछ भी उसमें हमें differences नहीं है South India and North India में तो अब तो लोगों को समझ माना चाहिए जो Britishers हैं, Americans हैं उन्होंने कितने सारे publication किया है और उन्हों ही confirm किया है कि North Indian South Indian में genetically कुछ भी difference नहीं है अगर आप इस बात को लोग अगर नहीं मानने को तयार है तो फिर तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं बट हम कोशिश कर रहे हैं कि हम broader audience तक इस बात को ले जाए मैं ये कहना चाहत हूँ कि पूरे भारत में हर भारते में एक team mentality होनी जाए हम एक ही है बिल्कुल आप सहमत हो इस बिल्कुल इसलिए आप बट हमने देखा South India में भी जो लोग intellectuals हैं जो जानने कोशिस कर रहे हैं उन लोग बिल्कुल ही बहुत हद तक change हो चुके हैं अब जो पहले साथ scenario आज के 40-50 साल पहले वो अब नहीं है उसको political benefit के लिए वो बोलते हैं कि हम Dravidian civilization oldest है हम North से migrate की हम South में आए हैं वो चीज़ें अब नहीं हैं अब उतना ज़्यादा नहीं है अगर मान लो कोई Tamil युवा ये वारा podcast देख रहे हैं उनको आप क्या कहना चाहोगे एक gene है इसको जिसको बोलते हैं कि आरियंस लेका है थे आरियंस लेका है और नॉर्थ इंडिया के जो population है उसमें सबसे ज़्यादा मिलता है आरवन एवन एंसेश्ट्री जब हमने South इंडिया के राउन 2000 लोगों का सेंपल किया तो हमने देखा अब उनके पास कुछ भी इस तरह के concrete evidence नहीं है ना तो fact है तो मैं तो यह बोलना चाहूँगा कि आप scientific data देखिए और जो publications है उसको पढ़िए बिल्कुल clear हो जाएगा कि दरवडियन population अगले है नॉर्थ इंडियन से नहीं है इवन जो स्रिलेंकन से हैं तो इरानियन और नॉर्थ इनियन को बहुत क्लोज है compared to South Indian population वाँ scientific findings है और इसको जो है will accepted findings है हमारे publications डिवी होते हैं internationally data online होता है कोई भी data को चेकर सकता है यह findings है बहुत unrelated सवाल भी पूछूँगा sorry sir पता नहीं अजीब सवाल कहां से आजाए पर पंजाबी इतने हट्टे-कट्टे क्यों होते है पंजाबी में क्या होता है यह एक gene होती है जो lactose tolerance के लिए responsible होती है मतलब आप दूद ज्यादा पी सकते हैं अफ्रिका में क्या है कि दूद वहां के लोगो अफ्रिकन्स दूद को का जो होता है ना सुगर लैक्टोज उसको डाइजेस्ट निकर सकते हैं अफ्रिकन्स और इंडिया में जो नौर्थ इनियन्स हैं उसमें दूद को डाइजेस्ट करने की जो कैपसिटी है थोड़ा सा ज्यादा होती है वाह ठीक है तो एक रिजन वो है ज्यादा मिल्क पीएंगे के चंजूम कर लेंगे दूसा रिजन है सेलेक्शन जैसे कि कोई पॉपलेशन है मान लेजे सो लोग है वो पॉपलेशन हो गया एक लाग ठीक है पचास जनरेशन में अब उस एक लाग के लोगों में एक बीमारी आई अब जो दस बचेंगे वो काफी स्ट्रांग होगे न क्योंकि 90 जो वीक वाले है वो कतम होगे तो वैसे ही पंजाबियों में भी सेलेक्शन हुआ है काफी कई लेवल तक का सेलेक्शन हुआ है पॉपलेशन बढ़ी फिकम हुई फिर जो सर्वाइवल थे वो फिर से बढ़े इसलिए उनका जो साइज रथवासा ज्यादा होता है पहला तो है लेक्टोज वो होते हैं टॉलेंस और दूसरा होता है कि उनका सेलेक्शन हुआ है उसकी वज़ा से वो लंबे हट्टे कटे चोड़े होते है वेदर का भी रोल रहता है वेदर का कोई रोल नहीं है खाने का रोल रहता है जैसे आप वही ना आप देखिया साइबरिया में या जो जो सब्सक्राइब काफी लंबे चोड़े होते हैं क्योंकि इतना वहां पर वारफेर हुए है इसलिए तीन अजास सालों में कि जो कमजोर थे जो सर्वाइब ने कर पाए वो मारे गए जो स्ट्रॉंग थे जो लड़ने में कामयाब है उनकी जो जेनेटिक जो लीनेज है वो प क्योंकि जो हमने जो खाना जो एडॉप्ट किया है यह राइस दाल चाहौल यह तो इस रिसेंट फिनमेना फाइज पहले हमने यह खाना सुरू किया हम सब नहीं वेज का थे उसके पहले पचास लाग साल तक 50 लाग साल तक हमने क्या खाया है प्लांट बेस्ट प्रड़क्स काया है एंड मीट खाया है सड्यनली हमने अपने डाइट को चेंज कर दिया तो उसकी वज़ए से काफी डाइवस्टी काफी बीमारिया हैं दूसरा है कि फाउंडर एफेक्ट कुछ से पार्सी हैं पार्सी दोस हो आया अभी पार्सी पचास हजार के आसपास है दो हजार द आमना है कि उसको बोलते हैं जनेटिकली फांडर एफेक्ट आप अपने जो जनेटिक डाइवस्टी को कमजूर कर रहे हैं उसकी वज़ए से क्या होता है कि रिसेस्जी एलील्स होते हैं जीन के जो वीक वाले जीन्स होते हैं वो कॉम्बनेशन माहन लगते हैं वो मेक्सिको चल जाए है मेक्सिको या साउथ अमेरिका भारत से अलग किसी जगा जाओ वहां पती डूंडो या पुहां चले तिबत यह मांचल में जो वहां पे जो पॉपलूशन है अर्ची वार्चाहिए तो भारती नारी बिल्कुल बट यह काफी इंडिया के लिए एक बह वाले टाइम में मतलब चारीग पचाहस साल बाद जो है जो जो ग्रेटिक बेश्ट डिसॉर्ट में वह अनकंट्रोल होंगे है और बहुत बड़ा एककोनॉमिक चैलेंज आने वाला है बहुत एक्स्ट्रिमली एकोनॉमिक चैलेंज क्योंकि हम तो डेटा दिखाते हैं हम त इतना ज्यादा बढ़नाने वाला है कि हमारा देश सक्षम नहीं होगा उसको मैनेज करने में मतलब आप यह कह रहे हो कि अक्सर भारती और लोग भारती और लोगों से शादी करते हैं अपने ख्लोज मैं जैसे आप eight generation पहले अगर वो आपके siblings रहा होंगे आठ generation के बाद आपने उनी के लीनेजर से फीर स्पिस और चादी कर ली मतलब मेरी बेहन के पोटे के पोटे के पोटे के मेरी पोटे के से शादी करेंगे तो फिर वो genetic heterogeneity maintained नहीं होगी रिसेसिव एरिल्स का ज्यादा एक्कुमुलेशन होगा मतलब हमें ब्राजिलियन और यॉर्पेंज नहीं बट आप रेंडम करो आपको कोई भी लड़की मिल जाए है गजरती हो पञ्जाबी रहा इनमी हो तो आप उससे करें अपने गोत्र में या उसमें निकखने कर बढ realidade पडल स्कूं कबया कि इसलिए इंडिया की जो होती है दिर्सक्रति को समझ पाना बहुत मुछीक मैंने लिए‌अट हर दिस्कर्य चैनल पर हैक सेखका था, कहा जाता था कि अगर आप, यह मैंने नहीं कहा रहा हूँ, यह डिस्कवरी चैनल से मैंने सीक था, और मेरे सामने मतलब हो सकता है कि यहां तो उन्होंने भूट टायम से नहाया नहीं है, पर अगर उसे उस फैक्टर को हटा दे, फिर भी आपको उनका बॉड़ी ओडर कुछ खास नहीं लग रहा है, उसका मतलब यह हो सकता है कि वो जिनेटिकली आप से सिमिलर है, और अगर आपको कोई ऐसा मिला, जहां उनके नाच्रल बॉड़ी ओडर की वज़ा से आपको लगे कि यहां मुझे कमफर्ट फील हो रहा है, इनका नाच्रल ओडर मुझे अच्छा लग रहा है, और किसी का नाच्रल ओडर यहां तो आप उनके साथ जिनेटिकली कमपाटबल हो, मतलब आपके बच्चे ज्यादा हेल्दी होंगे, तो अब किसी को डेट करने से पहले मैं उनकी स्कैल्ब जाकर सूंगता हूं, तो अगर नहीं मजा के रहूंगे, यह को साइंटिफिकली प्रूव भी किया गया है, कई सारे पॉलिकेशन है, हमारे अंदर ए आपके स्मेल, अपने काउंटर पार्ट की स्मेल अच्छी लग रही है, इत मिन्स कि जिनेटिकली यह बहुत ही डिफरेंट हो, आप डाइवर्स हो, और आप लोग इक दूसरे के कॉंपेटिबल हो, जिनेटिकली कॉंपेटिबल हो, बच्चे तगड़े निए बच्चे ज् अपनेटिकला छंते कालग लोग ना, दमाम allahu बच्चे इन refrigerator, मेरे अच्छी यहा पनजाब यह पनजाब हो, क्योंकि मैं था माहराश्त्रा उन पहराश्त्रा हो, मतलब मेरे मम्मी इं हा गोसे हाफ माहराश्त्रा लाइरे पंजाबी है, माँनलो कर भूसे स्टेट के ल तो में रिकमेंट नहीं करूंगा तो मुझे नौन पंजाओवी, non-Gujrassian, non-Maharashtian लड़की नूदफ़ कर दाओगे नाए, गुज्राव में मिल जाएगे भूट लोग funky tenderly distant नियुक्छाट में पंजावा पर यॉह कैसे लोग गे कम से कम सो जनरेशन distant हो गई सौ जेनरेशन पहले मेरे पूरज और उनके पूरवे भाइबेन थे तो टेखनिकली स्पीकिंग यह मैं जोक करता हूं जब मैं किसी को अपने खुद के जनेटिक पूल के बार में बता रहा हूं जोक करता हूं कि यार देखो मेरे मम्मी और डाडी ने वेस्टर इंडिया की प अब च्छहते हैं मैं ज़ें तो सबसको कि बनाना था क्रिकेटर बनने के लिए आपको विराट कॉली का जीन लि annerry at आप से नहीं जहां तक मैं जानता हूँ कुछ कुछ सुना था इंटरनेट पर यह बस पॉड़कास्ट की शुरुवात है यह सच में बताएं आप बेसिकली साइंटिस्ट होने के नाते बहुत तगड़े साइंटिफिक डेटिंग टिप्स दे सकते हो तो डेटिंग टिप्स द जो फैमिली के जो प्रेशर उसको नहीं लेना चाहिए जैसे फैमिली बोलते ही है कि आप मेरे रिलेटिव की लड़की है उसे आप शादी करो जो अरेंज मरेज मरेज में लोता है उसको थावाज थोड़ा सा जो है उसको लेकर के सीरियस होने की जरूवत है उसके लिए हम क च्राइटिक काौंसलिंयन होती है ऐसके जो अरेंज मरेज होते हैं लुड मेरेज में तो कोई सखेयर नहीं है। अब जिससे पहार सहादी करोगе चाहे वौत अरेंज मरेज मेरे थे हैं और जैसी समेख एक भी उखती है थोड़ी सी तोड़ी को यह सो ह्से और जो अहीं से ह उसमें भी जनेटिकली डिवर्सिटी काफी होती है बट अभी का जो क्लाइमेट है और पॉलुशन है उसकी वज़र से बहुत दूर तो नहीं जा पाता है यह आमने सामने बैठे हैं तो फ्रेंगनें नहीं पहुंच पाता है तो एक पॉलुशन भी एक रीजन हो सकता है ज़ो काफी रिस्क में आ चुके हैं जैसे कि वापलूशन नौथ इंडिया में अगरवाल है इनका जो एंड़ोगैमिक इंडिक्सेश है काफी है मतलब क्या काफी एंडोगामिक है तो मैं दूसरे कसा उना इनमें जरेटिक बेस्ट जो डिजीसें है काफी ज्यादा है प्रिवलेंस काफी ज्यादा हो गए है कौन सी होती है डिजीजेस्फ यसे कि साथ इंडिया में एक कम्यूनिटी है वैसिया उनके अंदर क्या होता है की उसको बोलते हैं butyl, choline, esterase enzyme वो ज़्यादा बने लगती है जिसे कि हम देते हैं जब anesthesia drug तो उनके body को काम सूट नहीं करता हो और उसकी वज़े से क्या होता है कि उनकी death रहाती है अभी south में क्या होगा है कि ये compulsory हो गया है इतना enzyme इतना fast बनता है वो कि अनकी death drug को metabolize कर देगा हो तो ये बहुत जस मैंने एक example दे रहा हूँ ऐसे बहुत सारे diseases है बहुत सारे बीमारियां है, genetic बीमारियां जो एक caste, एक population specific है हड़ियों की बीमारिया, joints की बीमारिया बहुत सारे diabetes से लेकर के स्रने कारिया, काडियोमापर्थी, हाइपरेटेंशन बहुत सारे रेर डिजीज़ बहुत हैं जिसकी प्रिवलेंस काफी कम होती है बट वो पॉपलेशन में है वो अगरवाल क्म्यूनिटी अगरवाल क्म्यूनिटी में भी है और कौन से वेशन कम्यूनिटी है साउथ में पलार है नौर्थ में भी कुछ ब्राह्मन ग्रूपस है ऐसे वरावन 30-35 ऐसे पॉपलेशन है जिसका की जो एंडोगैमिक इंडेक्स है वो वर्ड में जो सबसे हाइस्ट एंडोगैमिक जो पॉपलेशन है से फिंलेंड की एंड एसकनाजीज जीूस इसी iki से वरल फोल जोय्द है और छुपलेंड की फं वो शादी कने से पहले अनको टेस्टिंग कराना कंब सरि रोता है जेनेटिक के बिना वो शादी निगह सकते है just to avoid this kind of disorders, but India में आप देखो, ऐसा कोई रूल नहीं है, मतलब साइन्स की वज़े से वो जेनरेशन बच चुकी है, बिलकुल पर भारत की population threat जो आपने कहा कि पचास साल बाद बहुत बड़ी problem होने माले है, अभी हो गई है, बट पचास साल बाद तो एक्स्ट्रीम आएगा, इसी problem होज़े से, तो एक picture draw out कर दीजे, मान लो 1070 की आप movie बना रहे हो movie में क्या क्या होगा movie में होगा कि आप कुछ भी offspring produce करने से पहले आप की testing होगी genetically आप fit हो कि नहीं government आपको license देगी आप जाओ बच्चे पढ़ा कर सकते हो तो इस तरह का मैं एजूम करता हूँ कि यह चीजे हो आएंगी शायद मतलब आप इसी individual को test कर रहे हो, उनकी gene की वज़े से या एक couple को test कर रहे हो, एक couple को as a combination test कर रहे हो combination test होगा, और दूसरा मैं सोचता हो कि by 2070 जो मेजर फोकस होगा, किसी भी country का, वो होगा hospitals and facilities इंडिया बहुत सारे पैसे इंवेश्च करने वाली है hospitals में and to advancement of medical science में काफी पैसे इंवेश्च करने वाली है क्योंकि हमारा बोन से लेकरके and tissue cells सब कुछ बिकार हो रहा है हमारा जो dietary pattern है चेंज हो चुका है सारे खाने में antibiotics and steroids आ रहे हैं तो उसे तो बहुत problems हो रही है एक तो आपके बाद genetic problems है genetic problems भी आप कर सकते हैं सो good food eating habits से और वो भी हमारे पास नहीं है हमारे पास इंडिया में जो protein scarcity काफी ज़दा है major जो staple food is carbohydrate है हमारा खाना carbohydrate है नहीं हम तो मेरी eaters है ना protein चीए हमें 60% तक वो एक major challenge आने वाला है mainly आप यह कह रहे हो कि अगर हमने genetic rules follow नहीं करे शादी के लिए अगर हमने खुद के communities में शादी करी हमारे बच्चे unhealthy निकलेंगे और जब वो बच्चे बड़े हो जाएंगे बहुत health problems होने वाले उन health problems की वज़े से भारत के economy को effect होगा क्योंकि अगर most of your population is unwell most of the time या कुछ ऐसे heart patients arthritis के patients तो basically भारत चलाएगा कौन अब यही कह रहा हो मैंने कुछ point मिस किया ने बिल्कुल आपने सही बुराग solution अब क्या है solution अभी का आपको health care के लिए बहुत ही serious होने की जरूवर्मेंट को और अब यह मांदो कि government serious नहीं है health care को यहाँ मुझे जोता है चुनावी मुद्दा नहीं होता है अमने कभी सुना कि चुनावी मुद्दा में हम hospitals हमारे health care plan ही होगा हम यह हमारी policy होगी मैं तो नहीं कभी देखा किसी भी government का यह चुनावी मुद्दा हो क्यों कि आजकल फिर से divided and rule apply किया जा रहे है कि यह देखो हमारा धर्म उनके धर्म से स्यादा बहतर है यह हो रहा है पर असल में future की बात है होनी चाहिए और future में health care एक बहुत key topic है हमारे बिल्कुल और मैं जो Muslim community है मैं उनको भी बोलना चाहूँगा इसको बहुत धान से उनको ध्यान देने की बात है कि वो भी इस direction में सोचें क्योंकि मैंने देखा कि इस factor जादा है उनमें पर एक बहुत scientific और impractical scientific पर impractical solution यह है कि किसी दूसरे देश में जाकर अपने life partner को दूण लो बट यह काफी कथिन है कितने लोग जाएंगे दूसरे देश में कोई ऐसे state में जाकर इंडिया में भी आप कर सकते हो इंडिया में भी बहुत सारे ऐसे stock populations है जिनकी जो diversity काफी ज़्यादा हाई है अगर आप South Indian हो आपको East India में जाए East India में पंजाबी में भी पंजाब में भी वह सरे से communities हैं जो एक दूसरे से काफी distant है तो उनकी mapping करने ज़रूरी है गुजरात में भी वह सरे से communities होंगी जो एक दूसरे से काफी distant होंगी तो ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल यह अलग देश चले जाओ आपके आसपास में भी लोग ऐसे हैं आप जिस लड़की से अपडेट कर रहे हैं आप बस एक सिंपल सा टेश कर लो और देखो कि जनेटिक कॉंपिटिबिल्टी कितनी है उनकी सुगंद कैसी है सुगंद तो ठीए कैसे बन तो नेच्रोल नहीं रहा ना बहुत मजा रहा है यह फॉड़कास में और इसकी वज़े से काफी भी हो रहा ना इंफर्टिल्टी भी हो रही है इंडिया के एक और मेजर प्रॉलम है इंफर्टिल्टी शब समझाईए इंफर्टिल्टी में जो ऑफ्स्प्रिंग अब बच्चे पैदा ही नहीं कर सकता है अलग अलग प्रॉबलम्स की वज़ा से तो इंडिया नमबर बन पुरे वर्ड में हो गया है इंफर्टिल्टी के केसे क्यों क्योंकि दस में से मुझे लगता है तो कपल्स ऐसे हैं जो यह प्रॉलम को फेस कर रहा है इसकी वज़ा क्या है? जनेटिक एंडोगेमिक सिटी एंड डियेटरी ट्रांसफोरमेशन अब ही यह मुझे जानना है मतलब यह अब्विस सी चीज अगा है जो हमारे जो डियेट काते है उसके वज़ेसे हमारा पुरा हेल्थ होता है डियेट का थिप्रेंटरी होती लसके वहशन है गादा किलोगे मैं तो तो मैं यह मानता हो फिल्स हमारा की नहीं है यह एक प्ekwsरी बैयक्तरिया तो ओसके हम रही है वो अपने हिसाब से चला रही है हमारे अंदर एक दुनिया है यस दुनिया है वो वो अगर उसकी एक population कम हो रही है एक community कम हो रही बैक्टरिया की तो वो आपको stress देगी आप stress में हो जाओगे और उस stress की वज़़े से बहुत सरह life experience को share करना चाहूँगा एक learning को share करना चाहूँगा अमेरिका में 3-4 बार गया हूँ मेरे जिंदगी में और मेरे बहुत सारे करीबी के दोस्त अमेरिका में पढ़ रहे हैं मैंने उसे पूचा कि अमेरिका में अलग क्या होता है culture उन्होंने का it's a pill oriented culture मतलब हर चीज के लिए एक tablet होती है एक दवाई होती है हर चीज के लिए आपको tension भी फील हो रहे है को आपको दवाई दे देता है यह बहुत common चीज आ अमेरिका में पूरे दुनिया में अगर आप यॉरप जाओगे न ऐसा नहीं होता लोग पिल्स कम लेते है जब बिमारी होती है तब लेते है अज मेडिसन वहाँ हर चीज के लिए पिल्स होते है और यह supplementary पिल्स नहीं है supplements तो हर जगा होती है और काफी साथ supplements आपके सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है अगर आपने research किया और उसके बार में जाना तो पर हर चीज के लिए पिल्स जैसे मुझे anxiety हो रही है तो अगर मुझे focus करना अगर पढ़ाई करने उसके लिए भी पिल लेते हैं तो I am sure कि आपका पेट का bacteria उन पिल्स के बचे से definitely affect होता होगा अगर उस पिल्स में Antibiotics है डिफरेंटली होगा Antibiotics का अगर साथ दिंग का डोज लोगे तो आपके 95% तक जो बैक्टरिया का वेट है जो क्वांटिटी होगा मुझाएगी 95% तक पर जेनरली आपकी बॉड़ी केमिस्ट्री भी बदल रही हैं तो अगर आप भारत की किसी गाओं में जाओगे वहां के लोग ज्यादा तगड़े होते हैं ज्यादा हेल्दी होते है I feel as compared to city उसके बहुत साही रीजन्स है पल्यूशन भी बहुत बड़ा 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 इन्डिया के प्लेष्ट में बड़ा है जो अगरिकल्चर को एडॉट ये अदो आप गोंग जो सिटी में रहते हैं सबसे अब आब ये कह रहे हो कि जो लोग जंगल में रहते हैं यहां नेचर के साथ रहते हैं, वो ज्यादा हेल्दी होते हैं, क्योंकि वो एंटी बाइटिक्स और स्टिरोइट्स नहीं खा रहे हैं, अपने खाने के थुरू, और स्पिसिफिकली चिकिन की बात करते हैं, हमें लगता है कि हम जहां से बिलॉंग करते हैं, लखनवू, वहां तो मेरे साथ से सबसे फिर क्ता खाना हुई है, उसके लावा हुआ कि सारे खाना हैं, सारे वेजटेबिस में कोई में अधाय है, उसमें फर्टलाइजर का बहुत जदे हैं मुल्क में स्ट्रैइट्स जालते हैं, तो मुंबाई में एक शब्द होता है घॉटी चिकन, आदो खाना ठीक है मेरे साब से सही है हां मतलब ज्यादा हिल्दी होता है जो बड़े-बड़े वो चिकन के लेग पीस होते हैं बड़े-बड़े चिकन प्रेस होते हैं शायद उनमें सबसे ज्यादा और नौन विच खाने से आप विजटेबल विजटरियन हो तो आपको विटामिन B12 एंड विटामिन D3 उसकी डिफिसेंसी हो सकती है क्योंकि जो सोर्स होता है वो नौन विजटरियन उसके लिए आपको सप्लीमेंट्स लेना होगा अगर आप विजटरियन हो तो और मैंगनीज है हमारे मैंगनीज और सिलेनियम बॉड़े के लिए काफी यूसफुल होता ह वो इंडियन कॉंटेंक्स में काफी कम मिलता है हमारे सब्जियों में इवन नौन वेजट फुड में तो उसके लिए आपको सप्लीमेंट्स लेना चाहिए थोड़ा और ब्रेकडाउन करना ऐसा है देखो मैं नौन वेजटरियन बिलकुल नहीं हूँ वो मेरी खुद की पर पर मैं सिर्फ एक हेल्थ परस्पेक्टिव से जानने की कोशिश कर रहा हूं बेजड़ान फैक्टरी फार्मिंग तो प्लीज करेक्ट मी जहां मैं गलत कुछ अगर कुछ कह रहा हूं ठीक है जब मैं खुद नौन वेज खाता था तो मैं बहुत जादा पैकेज चिकन खाता पैकेज चिकन से जज्यादा हेल्य होता है वेज़ कि और शॉसमें भी शाहिद स्टिरोइट और ये खोते ही हो ब्लूप तो अगर चिकन खाने एक हल्दी तरीके से हैं अपको तरफ देसी चिकन खाना चाहिए हाँ अगर देसी चिकन को ऐसे कैया गया है जिसमें की स्टिए किया जाता है अब जब आप रेस्टरांट का खाना खा रहे हो एंजॉइ करो पर ये भी जानो कि आप स्टिरोइड डाल रहो बॉडी में और यह रहा है और इस्टरोइड का और यूरीन से बाहर निकल लाता है एट आउर्स के बाद या ट्वल आउर्स के बाद बाद इस्टरोइड लंबे समय तक रहता है बॉडी के इंदर कि उसको मेटाबोलाइज करने की जो प्रोसेस होती स्लो होती है तो इस्टरोइड ज्यादा हांफुल होता है तो मान लो मैंन थे सालों से नहीं है और मेरे बॉडी में भी वह स्टरोइड नहीं होता है कुछ टाइम तक होता है वह बादी से बाहर आ जाएगा आप चिंदा मत करो अफिट हो तो आप बेसिकली यह करो कि जो मटन नॉथ इंडिया में मिलता है अगर वह फार्म का मटन है अगर फार्म का गाउं से लाए जाते हैं जो दिल्ली में मान लो आप रेस्टों में बैठकर गाउं से आता हो मुंबाई में मुझे पता नहीं मुझे पता है यहां पर फार्मिंग होती होगी यह क्यों कहरो बड़ा शहर है डिवांड जाद रहा है लैंड्सकेप उतना बड़ा नहीं होग तो मुझे अपरेटिव सेफ दें चिकन अभी के लिए और मच्छी में आप देखो वाटर बॉड़ी कैसा है अगर पानी साफ है तो अच्छा आपको मच्छी मिलेगा कुछ मशलिया ऐसी होती है जो फ्रेश वाटर में ज्यादा होती है तो रहु मशली होती है जी फ्रेश अगर वाटर गंदा हो जागा तो नहीं मिलेगी रहु तो आप रहु को पिकर सकते हो आपको स्मार्टली अपने खाने को चूज करना होगा कुछ मशलिया होती है जो गंदे पानी में भी सर्वाइब करती है तो वह बहुत सारे अर्सनी को भी अपने बॉड़ी कंदी ले ल कि इसमें कुछ है मेरे ख़्याल से एक मच्छी या बसा करके जो अक्सर रेश्टरांट में मिलती है एक chir-षे नापिए जैदा करदा हेल्दी होती है ओके ऑके यहां तक पानी कंपेर टु फ्रेश वारत ने डेंजरेस है मुझे जहां तक मैंने देखा है नौथ इंडिया में मुस्ली जो फ्रेश वार्टर होते हैं उतने फ्रेश नहीं होते हैं तो मतलब जू हम यह कहे रहे हैं कि पल्यूटन्स की इसके एफेक्ट्स हमें 20-30 साल बात दिखेंगे। आपका जब आप एजड होंगे तो इसके एफेक्ट देखने सुरो जाएंगे। एक बिमारी होती है उसको बोलते हैं काडियो माय पैथी हमारे एक जीन होती है इसको बोलते हैं मायोसीन बाइनिक प्रोटीन को कोड करती है उसमें डिलेशन हो जाता है एक टुकड़ा उसका निकले गया बाहर जनेटिक ली होता है तो उसमें जो मायोसीन प्रोटीन बनते हैं जो हार्ट की जो वाल का जो होता है मसल्स मनाती है वह एक एज के बाद वीक पढ़ने लगती है 45-50 के बाद और उसकी बज़र से आता है क अब यह एक खतरनाक सवाल पूछना है अंडों का क्या अंडे भी है आप जो खाना दोगे उसमें स्ट्राइट्स होते हैं स्ट्राइट्स होंगे तो अंडे में भी जाएंगे आप अगर एंटिबाटिक खा रहे हैं तो एंटिबाटिक जब निकलेगा आपके बॉड़ी से रही Rev snug में नारता है अंडिबाटिक व इस टूल जायेगा आपके सीवेज में सीवेज में जो पाणी ऋगा उसमें रही बीन आपको करते हने beer टो कहें हमत्रों कि आपके की इक्वाइमेंट हैं तो आप इस्टरोयट को आप कंप्रमाइज करना ही पड़ेगा आपको और हर कोई सब्लिमेंट और प्रोटीन चेक सफोर्ट नहीं कर सकता है यहां भी अगर जैसे देशी चिकन होते हैं उनके अगर अंडे खाए आपने ज्यादा बहुत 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 यहां यह बहुत बड़ी बिजनस ऑपरचुनिटी है मुंबई में देश भर के लिए अपसो और निक किसे गुरो करेंगे बहुत टैनल होगेगा शायद वही गेम है कि और गानिक ग्रो करो जो अमेरिका में इंडिया और निक खाना प्रोइट करने के लिए के लिए इतनी इतनी पॉपलेशन ने 1.4 बिलियर आप कैसे करोगे मैंने इवन जो फटलाइजर के जो लिमिट है जी यहों चाहल में जो देते हैं वही सेवरल फूड हाई करते हैं लोग बंबे डेली बैंगलोर में बहुत महेंगे खाने के स्टोर्स होते हैं फूड स्टोर्स जहां और चीजे मिलती है पर वो एकदम जो क्रीम पॉपुलेशन है टॉप ले और मतलब मॉंबे के भी सबसे अमीर लोग वहां शॉपिं करते हैं मत हेल्थ बर्लें तो पूरी कंट्री का होगा पर यहां न हमें यॉर्प से सीखना चाहिए यॉर्पियन गवर्मेंट और ऑस्ट्रे पता हिएं करते हैं तो गवर्मेंट को कुछ करना चाहिए को न मुझे लिए स्मार्ट प्लान बहुत जरूरी है है कि एक लिमित कर दीजेए उस ज्यादा नहीं होना चाहिए फुट इंस्पेकशन होना चीए सारे के फासर्ब और जो इस तरह की देंविटीश कर रहां पता उतना एड़ कर रहे हो, उसके क्या consequences होने वाले हैं? वाँ! और आप एक scientist हो, आप इस चीज़ को हर दिन पढ़ रहे हो, आप genetics as a subject को ज्यादा सीख रहे हो और दिन, I can't believe अगर आप यह कहरो, यह बहुत बड़ी warning है भारतियों पॉपुलेशन के लिए health burden, government के जो policy makers को भी पता है बात को जब मैंने इस podcast की शुरुआत की थी, मैंने आप सब पूचा था कि लोगों को आपके subjects के बारे में क्यों जानना चाहिए? और यह उसका जवाब है अगर खुद का भविश्या जानना है, तो इतिहास को जानने है पहले और science को जानने है, अभी के science को जानने है वैसे मैं आप से इतिहास के बारे में बात करना चाहता हूँ और क्योंकि हम खाने के बारे में बात कर रहा है अभी vegetarian के लिए, दूद, पनीर ऐसी चीजों में भी मिलावट होती है दूद में आप जो dairy farms होते हैं, बहुत सारा अच्छे भी होते हैं बहुत सारा dairy farms में करते हैं, मिलावट दो देते हैं, oxytocine milking के लिए, oxytocine is harmful, वो milk में आता है, फिर आप वो milk से आपके पेट में जाएगा, फिर oxytocine फिर भान निकलेगा हो, ताकि गाय ज्यादा दूद प्रोड्यूस करें, बिना बच्छे के दूद दे दे दे, या ज्यादा amount में उसका lactation हो, और आप देखिए, गाय क्या खाती है, वो भी तो matter करता है, आप गाय को आप खिलाओगे, गेहों खिलाओगे, और चावल, तो उसको कुछ नहीं मिलेगा, उसके दूद में कुछ भी नहीं होगा, मिंदल्स तो होगे, नहीं कुछ, trace elements नहीं होगे, अगर गाय का जो नेच्रल खाना की है, घास है, घास है, आप उसको पुरा का पुरा गेहों खिला दिये, वो भी बिकार क्वाल्टी आफ जो गेहों होता है, फिर उसमें क्या मिलेगा, मैं ना vacation के लिए यहां गया था, राजाजी नाशनल पार्क के एक homestay में, यह branded चीज नहीं ह बड़या homestay, वहां जाएए आप, वहां के owners ने मुझे वहां के आदिवासियों से मिला, जिन्होंने हमें चाय पिलाए थी, और वो चाय में जो दूद यूज किया गया था, वो वहां की जंगली गाय से निकला हुआ दूद था, तो मैंनों से पूचा जंगली गाय मतलब क उन्होंने का कि यहां जो चीजें उपती है, कुछ-कुछ टाइगर्स भी कभी गाय को खा लेते हैं, पर वह एक रिस्क रहता है, और वहां की पॉपिलेशन ने टाइगर्स के साथ एक सिंबायोटिक रिलेशन्चिप बना देगी, अच्छा एक गाय अगर खानी है आप खा मैं जब जाता हूँ अपने गाओं तो मैं देखता हूँ कि लोग प्रौट फुली बोलते हैं, यारी मेरे गाय का दूद काफी अच्छा है, हम तो इसको अनाज खिलाते हैं, पता है सर, मुझे एक चीज में तो था ही, पर ट्वेंटी में भी मुझे बहुत बड़ा पिंप लाइफ से, मिजार्टी अफ इनियंस को पता नहीं होता है कि वो लेक्टोज टॉलेंस है, क्योंकि हमारा दूद पिना तो एक होती है, कॉमन प्रेक्टिस, समय एक बच्चा है, बाराथ सारगा बच्चा है, जिनेटिकली उसके अंदर लेक्टोज टॉलेंस का जीन है, 50% प खराब रहेगा, उसको अनीजी फिल होगा, उसको इर्टेशन होगा, फिर दूद पिय जा रहा है हो, मतलब, बट ये नॉलेज क्यों नहीं पता है, क्यों नहीं जाती नॉलेज, इस वरी सुप्राइज पर में, क्योंकि टियारस तभी नहीं था ना, नहीं पर, बट पूरे आइखुमेंट यह फिर बचचे को क्यालसियम कहां से मिलेगा, बच्या तगड़ा कहां से होगा, क्यलसियम खाना ही मिलेगा, कैलसियम तो बहुत और्डिनरी एलिमेंट होता है, वो तो हर जगे मिल जागा, आपको, आप ड़ी खिला देजें अगा, दोज से प्रॉल्म हो स्पिनिच पलक से मिलने होते है वीट में होते है बारलि में होता है दाइस होता है अंडे में होता है कलस्यूं काफी hot बड़ी बड़ी companies को हानी पहुच सकत्य है अब सारे लोग ऐसे होते हैं पेटte की प्रॉलम होते है पुरी lifelong Carmen Struggles करते हैं two to three percent नो प्데esar smart उनके अंदर होती है, ग्लुटेन जो वीट का होता है, प्रोटीन उसके लिए अलर्जी होती है, वो पता ही नहीं होता है, पुरी जिंदगी उजाज़ते हैं उलो, तो खुद का एक बॉडी जगप करना चाहिए, हाँ, सबको करना चाहिए, अगर आप को इस तरह के प्रॉलम होती है, कभी-कभी lactose intolerance टाइम के साथ भी बन सकता है, मतलब आप 25 साल के, जनेटिकली तो होता है, बट कभी-कभी क्या होता है, एपिजनेटिक, मतलब डियनने में कोई दोस नहीं है, कोई प्रॉल्म नहीं है, बट आपका environment driven changes होते है, डियनने के अंदर, मतलब pollution की वज़ गया, altitude अलग हो गया, आप कहीं गया, आपको अच्छा लगा, peaceful environment है, आपका पूरा-पूरा gut microbiota, change, इसलिए मुझे goa shift करने life में, हाँ, मैं भी प्लान कर रहा हूँ, मैं भी goa सही हा रहा हूँ, इसी वज़ह से, हाँ, मैं भी देख रहा हूँ कि कोई इसी जगह हो, जहाँ population कम हो, जहां कि जो गाय है, वो natural खाना खा सके, ताकि मैं गाय का दूद पी सको, जब मैं goa जाता हूँ, मेरी skin glow करने लगती है, यह क्यों हो रहा है, और Bombay में ग्लो चला जाता है, मैं भी वो पानी का होगा, जो हाँ के पानी है, उसमें, पानी में बहुत सा चीजी होती है होती है, यह ना, पैसो के चेज में लोग भूल जाते हैं, यहां पे जो इनियंस हैं, मैं इनियंस मैं ऐसे ब्रॉडर टरमने बोला हूँ, बहुत लोग ऐसे हैं, जो कि उनकी प्रियोर्टीज, हेल्थ, खाना, क्या सूट कर रहा है, वो नहीं होती है, वो कुछ भी खा निकल दिये काम के लिए, क्योंकि हमने दूद के बारा में बात किया, मेरा खुद का परसनल एक्स्पिरेंस यह था कि यार अगर अगर अब भी ना, मैं दूद सिर्फ वो सिचुएशन में प्योंगा, जैसे अगर हम जंगल में गए, और वहां के लोकल गाय का दूद पी ल अब भी एडेज, तो आप लेक्टोस टॉलरेंज हो, इंटॉलरेंट, हाँ, इंटॉलैंट ओ, मतलड अब टॉलरेंस मतलब आप टॉलरेंस नहीं कर पा रहे हो, ओके हा, मतलब और मेरे जैसे बहुत सारे भारति है, बहुत सारे लोग है, और तुपरेंट, तर्टी है वो दूद में है okay बडपने उसको जो है transform कर दिया उसमें उसको ferment कर आया Поэтому इसहा होता है वह lactar PLL को कhen जाएगा और ब्रोटीन को changes कर दिया आपको cheese कर फोर में है Pernis क्या फोर अशिims जाता है और जीब सवाल पूछना छाता हम आपके according सबसे healthy state कौन सा है जहां सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी है अम आई राइट यही थिंकिंग होगी ना आपकी लॉजिक यही है कि यहां सबसे डाइवर्स लोग है वो शायद सबसे हेल्दी स्टेट हो सकता है मुझे लता है कनाटका कनाटका एंड करिला क्योंकि वो कोस्ट पे है तो कोस्ट पे है और वो काफी चेंज नहीं हुए जो अंसेटरल टाइम से जो उनका फुड हैबिट है जो उनका लाइपस्टाइल है वो बहुत ही ज्यादा ट्रांसफॉर्म नहीं हुए अगर नौथ में जाहिए तो ट्रांसफॉर्मेशन बहुत पीक पे है जो अपनी ट्रडिशनल डाइट थी उन्होंने चेंज कर दिया पहले बाजरा या जो थे सीफो प्लांट्स वोलते हैं उसको रागी हुआ इन चीज़ों का ज्यादा होता था यूज लास्ट हंडेट यह से हम शिफ्ट को गए गेंवों पर आगे राइस के डिफिन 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 वरैटीज पर आगे हमारे पस राइस के अच्छी वरैटीज थी मोटे जो चाओल होते थे उसको नहीं खाते हैं और उससे बहुत फरक पढ़ गया हमने बहुत सारे जंक फूड को एडॉप कर लिया और आप कह रहो कि करनाटका और करला में पुराना खाना खा रहे हैं करनाटका गोवा केरला इवन तमिल नाडु साथ के जो कंट्रीज ज़दा चिन्निय वे और नौट इस और साथ तो आपको वह ही खाते हैं जो उनके एंसेस्टर काते थे इस वाले एपिसोड में इसके बाद एक और एपिसोड होगा जहां और भी जाता ब्रेक्डाउन करेंगा पर ये दो शब समझाए अर इसका महत्वा क्या है ये भी गोत्र से रिलेटड होते है मेरे ख्याल से इसका अगोत्र से कोई रिलेशन नहीं है, दोनों भी है कि एक दड़की चादी करने के बाद दूसरे घर जाएगी, मेल के पास, और मेल जो है, मेल जो है, फिमेल के घर पे आएगा, मैं जनेटिक वह पूछ रहा हूँ, यह मैंने चावडा सर से सीखा था, जनेटिक उसका उनके जीन का ऐसा एक पार्ट होता है जो उनके पापा के अंदर हूँ, और हर उरत के अंदर है, जो उनके अंदर वाड़ा, उनके नानी के अंदर थी, और अगर वह एक लाइन जाए हर फीमेल आंचस्थर ता तो वह एम लाइन है, जैसे Sure, I was a पार्सी की कहानी, पार्सी में काफी कम फिमेल साही थी, तो हर एक इंसान के अंदर जो होता है, माइटो कॉंड्रियल दियने, जिसे कि हम ऑक्सीजन को मेटाबॉलाइज करते हैं, ऑक्सीजन को यूज करते हैं, मतलब अगर अपनी बॉड़ी को ब्रेकडाउन करोगे, आपकी बॉड़ी से बनाई गई है, सेल्स के अंदर नूकलियस होता है, जो आपके सेल का दिमाग की तरह है, दिमाग और दिल एक जग़े और एक माइटो कॉंड्रिया होता है, माइटो कॉंड्रिया का रोल है, अब बताई भनिती इस। तो वह माइटो कॉंड्रियने आता है मदर से, जितने बच्चे होंगे, उनके अंदर जो मैटो कॉंड्रिया होगा, वह मतर से ही चाएगा, उसमें फादर के कोई कॉंट्रिबूशन ही होता है, तो आपके मम्मी के जो energy level जागर आपकी मम्मी बहुत जादा active है तो आप भी बहुत जादा active बन जाओगे अच्छा mitochondria था हम भी बनेंगे active अगर आपकी मम्मी आलसी है तो आप भी आलसी बनोगे ऐसा कुछ genetically proven नहीं है बट अगर mitochondria सही है मेरे मदर का उसमें कोई mutation नहीं है तो हमारा healthy mitochondria होगा और हर cell में हजारो mitochondria होते हैं तो ऐसे देखा जाए तो बुरे body में mitochondria के सबसे ज़्यादा जरूत होती है क्योंकि वो powerhouse है ठीक है बट जो Y chromosome है वो male में ही आएगा सिर्फ और from the father side मतलब आपका mitochondria आपको मिला है मम्मी की वज़े से और Y chromosome मिला है मेरे father के वज़े से वाइ क्रोमोजोम की खासियत के वाइ क्रोमोजोम ऐसा होता है कि इसमें की प्रिकॉमिनेशन होता है जब बच्चे बनते हैं तो आधे क्रोमोजों माते है मदर से आधे आते हैं फादर से उसमें जो Y chromosome होता है वो से वाइं क्रोमोजोम आपका पूरा एक प्रोमोजोम आ जाएगा father side से, बाकी जो chromosome है, वो आधे आएंगे mother से, आधे आएंगे father से. Okay, मतलब एक बच्चे को बनाने के लिए दो हिस्से लगते हैं, एक हिस्सा आपको अपने डाड़ी से मिल रहा है, जो उनको अपने डाड़ी से मिला, जो उनको अपने डाड़ी से मिला, पर वो जो दूसरा हिस्सा होता है, वो हाफ आपको डाड़ी की वज़े से मिलता है और हाफ मम्मी की वज़े से मिलता है, इसलिए इस game में मम्मी का हाथ कम रहता है, पर mitochondria की game में मम्मी का हाथ ज्यादा रहता है, पूरा 100%, जी, डाड़ी का हाथ रहता है इस गेम में एक हिस्सा डाड़ी कर रहा है, टो जैसे वाइ क्रोमोजोम को ट्रेस करना हो, अगर माल हुआ जै कि एक मेल गृूप आया इंडिया में, हजारों सार पहले, जी, सिब मेल आये, तो वो मेल जो है वाइ क्रोमोजोम ले किया आया है, मेल ठीक है बट माइट्र कॉंडिया तो पास नहीं कर पाएंगे ना उन्होंने लोकल विमें से यहां शारियां की बट आप माइट्र कॉंडिया को जब स्टडी करोगे तो आपको दिखेगा कि तो लोकल है सब मेरा तो कोई contribution है नहीं बाहर से वाई chromosome तो मेल सा है तो इसलिए हम लोग वाई chromosome को भी study करते हैं at the same time यह देखने के लिए कि sex based migration कितने मेल आया कितने female है ओके तो उसका importance वहां होता है जानने के लिए कि मेल ने attack माली आरेयन कौन रहा होंगे मेल तो रहा होंगे ऐसा बोला गया था कि जब आरेयन ने इन्वेड किया तो वह मुश्टी मेल थे घोड़े पे आया तलवार लेकर किया है और अपना superiority की वज़ए से इन्होंने attack करके उन्हां occupy करा लिया और वह अपने साथ एक खास तरह का वाई क्रोमजूम लेकिया है इसको बोलते है आरवन एवन और सुपरियर क्लास का रवन एवन पुरी ईरोप में होता है वो जिल में और वो उस समय लेकिया है चार अजासर पहले कुछ पुब्लिकेशन सुमें 2002 में 2000 में कुछ बुक्स लिखे गए काफी हाई प्रोफाइल बुक्स इंडिया में उन्हें लिमिंटेब डेटा के उपर लिखा गया इसमें कि यह दिखा गया कि आरवन एवन जीन जो है साउथ इंडिया ओडिशा के बहुत सारे ट्रैवल ग्रूप थे नौरत के थे कश्मीरी कुजर थे कश्मीरी बकरवाल कर दी सारे पापुलिशन थे और जब मैंने देखा कि जो आरवन एवन है वो सम्में है से अलग अलग है जिसे नौथ हिंडिया के ब्राम्हें में 20 परसेंट है और साउथ हिंडिया के ट्राइब में 12 परसेंट है तो हम इसको डिफरेंस नहीं मानते हैं में भी सेलेक्शन हुआ होगा और फिर हमने डेटिंग की उसकी कितने जनरेशन पहले आया होगा आरवन जी क्योंकि युक्क्त होता है तो पांच जनरेशन में में मालेचे और हमारे अंदर जो है 20 मुटेशन हुआ थीक है उस जीन में इसका मतलब की सौ जनरेशन पहले एक ग्रूप आया होगा और एक जनरेशन को पक्तीस साल माने तो इस चीए सब 150 साल पहले एक पापलेशन आया ह शबरिषा संथी समूमन 이야기 करें और भ्लेसरी से घूटीज एडल है यहांपर डैमरेस्टिष ज्सफोन प्लिश्विका करें असनल होती है वह को मानते हैं कि वह से पॉपलाशन मुफ किई होगी अब तो परदही है कि इंडिया से भूट सारे populations move की एरोप में और R1-A1 जो जीन है आज के परजिन डे एरोपेंस में बहुत सारे लोगों का कांट्रिबूरिशन साओथ एशियन दा होगा but it's a very big statement और आपस data है और प्रूफ भी है और इसको पॉब्लिश करने वाले हैं बहुत जल्दी पॉब्लिश होगा है क्योंकि दुनिया ये मानती है कि हिस्ट्री वहां से शुरू हुई और यहां आई पर आप साइन्स के माधियम से ये प्रूफ कर रहे हैं और नहीं भाई आपके पूरवज और हमारे पूरवज सेम थे भारत में थे और यहां से निकलके यॉरप गए बहुत सारे पॉपलोशन गए यहां से और यॉरोपियन्स को मैं जब जाता हूँ यॉरोप में अमेरिका में तो वहां के लोगों कोई दिकत होती नहीं है अगर डेटा है तो वो एक्सेप्ट करते हैं तुरंट अगर अगर आप देखोगे एक लाग साल पहले तो सारे की सारे इसिट्रस कॉमन थे अफरिका में अफरिका में सुखा पड़ा तो मूफ किये एक पहले वेव आई साउथ एशिया में इंडिया में आए और वही लोग गए अंदमानी कोबार गए पिस सेकेंड वेव उइशिया से वा आस्ट्रेलिया मैं वह जो आस्ट्रेलियन से वहां से कई ंधिया से बस नस्त्राइस कोई दिकति कि बाहनाे में कि अपरिजनल सो है बस층 को और देखा होगा morphologically they are like look like Indians only भार्दिय संस्कृति के बार में पूछते है और फिर commonalities draw out करते हैं और यह मान दी कि हम उनके भाई है मतलब बहुत सारे ऐसे हैं जोनों का कि नहीं आपका कलचा हमारे कलचा से बहुत से मलग रहे हैं ठीक है फिर उसके बाद सेकेंड वेब हुआ थर्ड वेब हुआ एरोप में गया वहाँ पहले सही थे हमारे भाई भाई बहन उसको बोलते हैं नियनरथल्स अब नहीं हो बर काफी स्ट्रॉंग थे और उनकी माफुलजी अलग थे यह नेक्स्ट एपिसोड बहुत बड़े बड़े टॉपिक्स अपर थोड़ा मेट्री लिनियन लिनियन जो और पेट्री हाँ तो ही माइट्र कॉंडिया मा से आया वह मां का जो है कॉपी राइफ है वाइक रूमजों फादर कोपी राइफ है बट टु डिससंवाणी और माइटर्टैस सब्सक्राइब चाहते हैं जैसे की मेरे पापा बहुत ज्यादा महनती है और मेरी मम्मी बहुत जाना महनती है और emotional भी है और I feel कि मैं उनका combination निकला हूँ और कुछ चीज़े अलग है मतलब मम्मी और पापा से तो यहां भी is it fair उसे कि matrilineal lineage और patriarchal lineage patrilineal lineage का एक role रहा है या life के भी factors होते हैं नहीं इसमें कोई role नहीं होता है mitochondrial DNA का and white chromosome का traits होती है उसमें कोई role नहीं होता है personality पर कुछ फर्क नहीं होता है उसको बोलते है autosomal DNA जो wrist DNA होता है chromosome 22 जो होता है और 22 मां से 22 फाले साथ है उसका role होता है ओके और वो प्लीस करेक्ट में फ़र्म नहीं सो एक embryo form होता है और उस embryo के formation में बहुत अलग-अलग चीज़े रैंडम चीज़े होती है जो आपके control के बाहर है उनके भी control के बाहर है इसलिए अगर आप दो भाईयों को देखोगे या दो बहनों को देखोगे एक ही घर में रहकर पर उनकी personalities एकदम अलग है उनके कभी-कभी चेहरे भी एकदम अलग हो जाते है और ये भगवान के उपर basically dependent है तो इसलिए होता है क्योंकि जो आधा जो आया DNA वो random DNA है आधा जो मा से रैंडम है जो आधा फादर से वो भी रैंडम है जो दूसरा बच्चा होगा वो आधा होसता है क्यों मा वाला ना हो वो आधा जो हमारे सिब्लिंग में है जो मा साया है वो होसता है मुझे मेरे फादर से वो आधा आधा आ गया हो तो इसलिए वो similarities नहीं होती है अंटिन उनलेस की identical twins ना हो उसमें बिल्कुल ही equal sharing होती है genes की बट जब बच्चे ग्रो करते हैं या जब twins भी ग्रो करते हैं उसके बाद भी बहुत सारे होते हैं epigenetic modification अगर एक twin चला गया एरोप में एक रा गया इंडिया में तो जो environmental pressure होगा और जो epigenetic modification उसकी वज़ेसे हमारे एने इंदर बहुत सारे बदलावाएंगे जो दोनों भाई हो दोनों भाई भाई हैं अलगला हो और और अगर आपने एक भाई को पेत मै PAIR रा तो दूसरे भाई को ऐसे पेत साइन्स में इस सभाई को RS हम इस बात को स्भाई को में भी ऐसा होसता है कि दूसरे भाई को भी दर्द हो इसको छोड़ दिजी ना आप आपको क्यों बोलना कि नहीं मैं साइंटिस्ट हो तो मैं इस बात को नहीं मानुगा डॉक्सर नीरा जुराइए यही था हमारा पहला एपिसोड आपमें 20 पॉडकास्ट और है तो जट से दूसरे एपिसोड को स्टार्ट करते हैं कैसा रहा पहला पॉडकास्ट मजा रहा है मजा आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा सर पर अभी एपिसोड नमबर टू धन्यवाद तो दोस्तों यह था आज का एपिसोड हिंदी में मुझे बहुत सारे scientific conversations करने हैं अब तक सिर्फ अभी जीद चावडा को हमने इस पॉडकास्ट पर लाया as a science all star शायद हमारे दूसरे science all star हमें आज मिल गए डॉक्टर नीरा ज्राय तूसरा एपिसोड कभी इंतजार कीजिए वो भी बहुत बढ़िया conversation थी मुझे तो बहुत मसा आता है ऐसे conversations में मुझे यह बताईए कि science के topic को लेकर आपको और क्या-क्या जानना है बताईए let me know ऐसी बढ़िया conversations आते रहेंगे TRS पर support करते रहें और हमारे साथ मिलकर सीखे और भारत को आगे लेकर जाहिए दोस्तों जैहिंद धन्यवाद lots of love झाल